नमस्कार मैं हूँ विनेश सिंग आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के खास काज करम में काफी दुनों के बाद आपके साथ हमारी बात्चीत हो रहे हैं और इस वक्त में बड़ी खबर हम तक कई है विधानसभा का सत्र सुरू हो रहा है इसके साथ साथ विधायकों का घे लाओ सुरू हो चुका है यानि कि कई ऐसे मुद्रे स्ट इस पर जार्कन में यह सब कुछ होने लगा लेकिन सब कुछ मों हो रहा है क्या इसका दिमांड जाहिर से चीज है कि जग्ण Carne में सरकार बनने के बाद और यूव कह है या बिधान सभा के बाहर दिल खोल कर बोलेगा क्या कुछ सच होगा इसी पर आज बात करेंगे जेपेशी की तैयारी में आप लगे हुए लगातार हम आपको मागदर संदेर अंतिन समय में कैसे तैयारी करनी चाहिए क्या पढ़ना चाहिए और हमारी कई वीडियो आपके लि तो चलिए अब सुरुवात कर लेते हैं कि जारखंड में ये सब कुछ कैसे होगा कब होगा और क्या जारखंड सरकार आने वाले समय में आपके लिए कुछ सोचेगी सबसे पहले सुरुवात कर लेते हैं जेपेशी परिच्छा को लेकर जेपेशी परिच्छा हो रही है 19 सि लिए पूरी तयारी कर ली गई है एक्जाम में जाने के पहले आप अगर वैक्सिरेशन ले लिए है तो उसका सर्टिफिकेट भी रख लीजेगा और साथी साथ आपको बता दे कि आप अपने साथ में पेंसिल और इसके साथ-साथ अपना एड्मिट कार्ट जो डाउनलोड कर है तो इन चीजों को फॉलो करेंगे तो आपको दिकत नहीं होगी अब इससे भी महत्वपून यह है कि क्या जेपेसी परिच्छा में करेंट इवेंट कब तक का है जो कि समय में स्टूडेंट के दिमाग में ही चल रहा धेर सारे मैगजीन है मार्केट में करेंट इवेंट क मैं तक का करेंट इवेंट आप जरूर से देख लिजिएगा उसके पहले 2020 का पूरा वर्ष का करेंट इवेंट आपको देखना होगा कि इसके अलाबा विशेष आपको ध्यान जो है वो धार्खन विशेव पर ही दे दीजिए क्योंकि 115 कुस्चन वहां से आ रहा है एक सो पूरा का पूरा और दूसरे विशेव में 15 कुस्चन है तो जैससी का क्या होगा जैपेसी तो अपना रास्ता को पकड़ रही है लेकिन कि अमावली पर सब कुछ ठीक नहीं है और संभवता इसी सप्ता यानि की आने वाले वीक में हाई कोट में केस दर्ज हो जाएगा और इसके बाद एक बार फिर से जार्खन में गरहन लगना तय है खास करके क्लास 3 और क्लास 4 की नौकरी में इसलिए जरूरी हो जाता है कि सर सब कुछ ठीक नहीं है जो जीते हुए विधायक है जो मंत्री है वो खुलकर तो नहीं बोड़ है तो उनको यह समझ में आ रहा है कि से सरकार की मुश्किले बढ़ेगी तो फिर क्या जेटिट हो पाएगा जेटिट 2021 के आयोजन को लेकर विधानसभा सत्र के ठीक पहले लग सत्र विधायकों की सूची हम तक आई है जिसमें सभी इस्टूडेंट ने जो जो विधायकों को लेटर दिया गया उसमें डिमांड किया गया है कि कम से कम उनके बारे में विचार किया जाए और जेटिट परिचा का आयोजन किया जाए साथ सितंबर को इसी कड़ी में एक बड़ा आंदोलन का भी एलान कर दिया गया है जेटेट इसलिए महत्पून हो जाता है कि सरकार के गठन होने के बाद सिर्फ दो ही बार जेटेट परिचायोजन हो पाया है एक बार में कॉंसेलिंग हुई है और दूसरी बार अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है इसलिए 2016 जेट सरकार को सुचना है हमने 2016 जेटेट पास अभरतियों के संग के अध्यच्च और नेतित्य करता से बात किया उन्होंने साब्त और प्रकायक उनकी डिमांड सिर्फिय है कि उन्हें बहाली चाहिए बहाली कैसे करनी है क्या इसमें नियमावली होना चाहिए सरकार को सुचना है और स्टुडेंट इसे बरदास कतापी नहीं करें यही कारण है कि इन दिनों जार्खन में एक बार फिर से आंदोलन की रन्निती सुरुआत हो गई है और अंदोलन की सुरुआत भी हुए कारण इसका साफ साफ है कि सरकार समय पर ध्यान नहीं देती है और जब सरकार पर कुछ कर पाती क्योंकि सारी कुछ जो है वह योजना की जैसे दिखती है मतलब एक पंच वर्षी योजना चल रहा है अधर में लटका हुआ है तो वह जैसे सरकार बोलती है कि हम समाजिक चीजों को देखेंगे परियावरन बहतर कर देंगे उसी प्रकार की यह योजना नज समय पर स्टूडेंट कर देते हैं तो यह एक समिकरन भी समझ में आता है कि युवा जारखंड में खासे नाराज है अब देखना पड़ेगा कि क्या इस विधानसभा सत्र से जो उमीदें बंदी हुई है चाहिए वह कॉंग्रेस हो जैम हो यह बीजेपी क्या उस उमीद पर खरा उतरेगी कभी यह सरकार यह फिर हर बार की तरह सत्र हंगामेदार होगा सिर्फ घोसनाएं होंगी और घोसना भी ऐसी होंगी जिससे युवा को लेना देना नहीं है हलांकि इस्पोर्ट्स के छित्र में हाल में ही केल मंत्री ने खिया है कि वह रोजगार हर साल पचास लोगों को देंगे लेकिन इससे कुछ से मुस्कान और हलकी से खुसी आती है लेकिन जादा दीन नहीं तिकता ये च्छन भंगूर हो जाती है और कुछ दिनों के बाद पता चलता है कि सरकार ने सिफ ऐसे ही बोल दिया था क्या इस बाद विधानसबा सत्र में ये सब कुछ देखने को मिले हमारे साथ आप जुड़ रही